हैं कि Immunodoc रस के साथ हमें Panch Tulsi, जो कि Awpl company का Immunodoc रस है और Panch Tulsi है, इन दोनों को हम एक साथ यूज कर सकते हैं कि नहीं। जब हम Immunodoc रस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस समय Panch Tulsi का इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों आज के सेशन में हम आपको जानकारी देने वाले हैं Awpl के Immunodoc रस और Panch Tulsi. बहुत सारे व्यूअर्स और बहुत सारे कमेंट्स के द्वारा उनके द्वारा पूछा गया कि Awpl के जब Immunodoc रस का हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस समय हमको Panch Tulsi का इस्तेमाल करना ज़रूरी है या नहीं है। दोस्तों आज का सेशन खास इसी क्वेश्चन के लिए कवर किया गया है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि मैं आज की वीडियो में आपको ये महत्वपूर्ण जानकारी ज़रूर देने वाला हूँ। और उन व्यूअर्स सब्सक्राइबर को भी मैं कहता हूँ कि ध्यान से देखिएगा कि Immunodoc रस के साथ Panch Tulsi लेना है या नहीं लेना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Panch Tulsi क्या है। दोस्तों Panch Tulsi जो है वो पांच तरह की तुलसियों के अर्क से मिलाकर बनाया गया है। ये काफ़ी ज़बरदस्त प्रोडक्ट है जो कि पांच तरह की तुलसियों के अर्क से मिलाकर बनाया गया है। ये बहुत सारे लाइलाज बीमारियों में कारगर है। गैस की प्रॉब्लम हुई, एसिडिटी बन गई, इन सारी समस्याओं में या सर्दी जुकाम हो गया, इसमें भी आप Panch Tulsi का इस्तेमाल कर सकते हैं। या बदहजमी की प्रॉब्लम है तो उसमें भी आप Panch Tulsi का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करते हैं Immunodoc रस। दोस्तों Immunodoc रस का एक्चुअली साइनस की प्रॉब्लम है या बॉडी को इंटरनली क्लीन करना है, उसमें तो ज़बरदस्त ये रिजल्टेंट प्रोडक्ट है। Immunodoc रस जो है ये एलोवेरा, नोनी, कुकुम, तुलसी, अश्वगंधा, पुनर्नवा, मुलेठी जैसे एप्पल एक्सट्रैक्ट जैसे बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट से मिलाकर बनाया हुआ प्रोडक्ट है, काफ़ी रिजल्टेंट प्रोडक्ट है। अब बात ये आती है कि इन दोनों प्रोडक्ट्स को जब हम इम्यूनो यूज कर रहे हैं तो उस समय Panch Tulsi का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं? बेशक कर सकते हैं, कोई इससे दिक्कत नहीं है। Immunodoc रस अलग है, Panch Tulsi अलग है। Panch Tulsi को कब इस्तेमाल करना है, जैसे मान लीजिए गैस बन रहा है या एसिडिटी का प्रॉब्लम है, उस समय आप गर्म गुनगुने पानी में Panch Tulsi का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप Immunodoc रस को इस्तेमाल कर सकते हैं, Panch Tulsi को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आपको आने वाली है, क्योंकि Immunodoc रस का अलग फंक्शन है, Panch Tulsi जो अर्क है, Panch Tulsi ड्रॉप जो है, इसका अलग फंक्शन है। इन दोनों प्रोडक्ट्स से कोई दिक्कत नहीं आपको होने वाला है। दोनों प्रोडक्ट का अलग-अलग काम है, अलग-अलग फंक्शन है। इम्यून को आपको बूस्ट करना है, Immunodoc यूज कीजिए। बॉडी को इंटरनली क्लीन करना है, उस समय आप Immunodoc सजेस्ट कर सकते हैं किसी को भी। साइनस की समस्या है उसमें भी आप सजेस्ट कर सकते हैं। गैस की प्रॉब्लम है, बदहजमी की प्रॉब्लम है, सर्दी जुकाम है, उसमें आप Panch Tulsi को सजेस्ट कर सकते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों के दोनों आयुर्वेदिक उत्पाद हैं और इससे कोई किसी तरह का साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं होने वाला है। तो दोस्तों आज का वीडियो खास इसी सवाल पर बनाया गया था। कुछ व्यूवर्स बार बार ये सवाल कर रहे थे कि सर रिप्लाई करिए, रिप्लाई कीजिए। मैंने उनको ये बताया भी था कि मैं वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा, हालांकि रिप्लाई किया था, बट मैं वीडियो के माध्यम से भी उन तक ये बात ये पहुंचाना चाहता हूं कि आप Immunodoc रस यूज कर रहे हो, Panch Tulsi भी यूज कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बदहजमी की प्रॉब्लम है, गैस की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, सर्दी जुकाम है, मतलब 200 तरह की बीमारियों में Panch Tulsi जो है Awpl का काम में आता है। Immunodoc रस साइनस की समस्या है या बॉडी को इंटरनली क्लीन करना है, इम्यूनिटी की प्रॉब्लम है, उस समय आप Immunodoc रूप जो रस है उसको सजेस्ट कर सकते हैं किसी को भी। तो I hope दोस्तों आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा और हम Immunodoc रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, Panch Tulsi का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें नो डाउट। तो मिलते हैं इसी तरह की नई जानकारी और नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।